किसी जनल में बंटी कबूतर और टंटुनी नाम के पती पतनी रहा करते थे एक दिन टंटुनी और बंटी में जगड़ा शुरू हो जाता है टंटुनी अभी तक तो मैं चुप था लेकिन तुमने फिर से गड़की को जनम दे दिया अब मैं तेरी तीन बेटियों का खर्च नहीं उठा सकता अभी के अभी निकल जा मेरे घर से बंटी अब मैं इन बच्चियों को लेकर कहा जाओंगी ये तीनों बच्चिया तुम्हारी ही है तुम्हारा दिला जितना पत्थर क्यों हो गया है इन बच्चीयों के मास्म चैरे को देखकर भी तुम्हें इन पे तरस नहीं आता हाँ नहीं आता तुअभी के अभी इने लेकर निकल जा नहीं देखनी मुझे तुमारी और तुमारी बेटियों की शकल पंटी आज तुम जिन बेटियों को घर से बहार निकाल रहे हो एक दिन तुम्हें इन बेटियों पर नाज होगा मैं इने लेकर जा रही हूँ अगर तुम्हें इतरास ना हो तो मैं तुम्हारे पास वाली पेड़ पर जौबरी बना कर उसमें रहना चाती हो पर पडोश के घरों में जाडू पाँजी का काम करने लगती है एक दिन मा बहुत जुरू की भूख लग रही है कुछ खाने को दे दो अच्छा बेटा तुम लोग यहां बैठ जाओ मैं अभी तुम लोगों को खाना देती हूँ तुन्टुनी अपनी तीनों बेटियों को खाना खाने के लिए देती है मा आप रोज रोज सुखी रोटी ही देती हो खाने को जब हम पापा के घर थे तब हमें खिचडी भी मिलती थी खाने को मा पापा ने हम लोगों को क्यों घर से निकाल दिया क्या बताऊं बेटी पापा ने हम लोगों को क्यों घर से निकाल दिया तुम लोग जल्दी जल्दी खाना खालो मैं कल तुम लोगों को किसी तरह खिचड़ी बना कर खिलाऊंगी रात में सबी सो जाती है लेकिन टुन्टुनी की आँखों में नींद नहीं थी तभी उसके पास उसकी सहीली का फोन आता है अरे टुन्टुनी आशकल तुम कहा हो बहुत ढूंते ढूंते तेरा नंबर मिला क्या बताओं आशकल मैं बहुत मुसीबत में हूँ मेरे पती ने तीन बेटी होने की मुझे सजा दी है मुझे मेरे बेटियों के साथ मुझे घर से बहर निकाल दिया है और मुझसे पूरी तरह से रिष्टा तोड लिया है टुन्टुनी तु कल मुझसे मिल मैंने गरीब लोगों के लिए एक सिलाई सेंटर खोला है तू कल से मेरे इस स्लाइ सेंटर की देखभाल करना शुरू कर दे और इस काम के लिए मैं तुमें अच्छा खासा बाजरा और अनाज दूंगी तो क्या कहती है कल से तू आ रही है ना हाँ मैं कल आ रही हूँ तूने मेरे इस बुरे समय में मेरे साथ दिया है अगले दिन से टून्टुनी सिलाई सेंटर को संभालने लगती है कुछी दिनों में टून्टुनी अपनी बेटियों के एड्मिशन एक अच्छी स्कूल में करा देती है मा ये देखिए हम तीनों अपनी अपनी कलास में फरस्ट आए है हाँ बेटा तो मिसी तरह मन लगा कर पढ़ना और एक दिन अपने माबाप का नाम रोशन करना कुछ सालों बार टुन्टुनी की तीनों बेटियां पुलीस अफसर बन जाती हैं और अपनी मा के साथ खुशी-खुशी रहने लगती हैं संदर्वन जंगल में कालु कोई नाम का एक धाबा था वो बहुती ज्यादा मश्यूर धाबा था जो भी पक्षी वहां से गुजरता था वो उसके धाबे का खाना खाए बगेड नहीं जाता था अब कालु कोई को इस बात का बहुत घमंडा जाता है एक रात की बात है टूनी होटल तो कितना बड़ा है चल भाग यहां से आई भड़ी बिकार जब देखो मूँ धाकर आ जाते हैं यह धाबा आये कोई धर्मशादा नहीं यह कहकर कालु को वो टूनी चड़िया को धक्के मार के वहां से निकाल देता है अगले दिन कालु कोई का नौकर चिंटु अब वो टूनी चड़िया की लाश को फूए में डाल देते हैं ऐसे ही काफी दिन बुज़र जाते हैं एद दिन रात के टाइम सोनू कब उतर अपने परिवार के साथ ढाबे पर आता है पापा मैं तो मटर पनीर खाऊंगी जल्दी से मंगवा दू मुझे बहुत तिस भू क्या लेकर आओ आपके लिए सहाब हमारे ये तिन प्लेट मटर पनी की ले आओ वो हक्तिस भूग लग रही है जल्दी से लेकर आना अरे लेकिन एक बात पूछू तुम इतनी डरावनी सी कैसे हो तुमें देखकर कोई ड़ जाए ये कहकर वो वहां से चली जाती है तबी कालू कववा वहां पर आता है नमस्ते सहाब माफ कीजिया थोड़ा लेट हो गया मागर भी नहीं है काम के लिए बताइए आपको क्या चाहिए मैं अभी गरम गरम लेकर आता हूँ भाई साब आप कैसा मनसाग करते हैं अभी अभी आपके धाबे पर काम करने वाली चड़िया हमारा ओडर लेकर गई है भेंजी लगता है आपको कोई गलत तैमी हुई है मेरे यहाँ कोई चड़िया काम नहीं करती ये सुन कर वो तीनों वहाँ से भाग जाते हैं अब रोजाना कालू कोई के धाबे पर अजीब अजीब घटनाई होने लगती है जिससे सब पक्षी डड़ जाते हैं और उसके धाबे पर आना छोड़ देते हैं एक दिन चिंटु चड़ा कालू कोई से कहता है साहब मुझे लगता है वही बिकारन चड़िया कर रही है जिससे आपने खाना खाने के लिए नहीं दिया था और उसकी मौत हो गई हाँ चिंटु मुझे भी लगता है तू ये बता मैं क्या करूँ साहब मैं एक जादु गर्नी को जानता हूँ वो सब पक्षी के आत्मा को काबो करना जानती है अगले दिन कालू कववा और चिंटु चड़ा जादु गर्नी की कुफा में जाते हैं और उसे सारी बात पताते हैं कालू कववे ये तुमने क्या किया इतने घमण में आकर तुमने एक मासम चड़ा की जान ले ले अब जादु गर्नी अपने जादु मंत्र से तूनी चड़ा की आत्मा को वहाँ पर बिलाती है किसी में भी मुझे रुपसान पहुचाने की कोशिश्टी में उसे मार दूंगी जादु गर्नी जादु गर्नी तूने मेरे जादु गर्नी तूने मेरे साद बहुत कलक्स दिया मुझे माप कर दें जादु गर्नी जादु गर्नी पानी पूरी बेचने वाली चड़िया थी एक दिन वह रोज की तरहां पानी पूरी बेच रही थी तभी वहाँ दो कवई मा बेटे आते हैं आरे ओ पानी पूरी वाली तू प्लेट लगाना अभी दे रही हूं प्रेंजी ये लीजे खालो बेटे पहले तू खालो नहीं मा पहले तुम खालो तुम खाओ तुम खाओ की चक्कर में पानी पूरी वाली की हाथ से पानी पूरी सुन्दरी की जूतों पे गर जाती है आरे ये तूने क्या किया बेरे जूते खराक कर दी है तू जानती भी है इन जूतों की कीमत कितनी है तेरे जैसे दस पानी पूरी के ठेले आ जाएंगे बहंची गलती हो गई गलती से गिर गई मुझे माफ कर दो तुम जैसे छोटे लोग यही करते हो पहले गलती करते हो फ पानी पूरी में थूप देती है आप देखती हो तो कैसे पानी पूरी बेचती है अप मेरे सारी पानी पूरी को खराब कर दिया अब मेरे कैसे बेचूंगी में बहुत करीब हो अब में घर पर जाकर क्या कहूंगी मैं आपको ऐसे नहीं जाने दूंगी आपको मेरे पूरे प वहां से उड़ जाती है। मा मा आपने ऐसा क्यों किया? आपने उसके पानी पूरी में क्यों दोगा? ये दो गलत बात है ना मा? चुप हो जा! क्या गलत बात है? उसने मेरे साथ वत्तमीजी की इसलिए मेरे उसको सबक सिखा दिया इन छोटे लोगों को ज्यादा मो नहीं लगाना चाहिए अब जल्दी घर चल इस पानी पूरी वाले वे तो मेरे सारा मोडी खराब कर दिया दूसरी तरफ टुन्टुनी रोई जा रही थी अब मैं क्या करो? घर जाकर मा को क्या करोंगी? और इस पानी पूरी को ले जाकर कहां फैको? अगर किसी को फिला दिया तो बिमार पड़ जाएंगे मैं इसे लेकर मा के बस चलती हूँ देखती हूँ वो क्या कहती है? तुन्टुनी घर आती है अरे तुन्टुनी तू इतनी जल्दी घर वापस आ गई और तेरे आश्च पानी पूरी भी नहीं बिके क्या बात है? मा क्या करो? एक कवे ने मेरे सारी पानी पूरी में थूप दिया मैं कैसे इन पानी पूरी को बेच हूँ? क्या हुआ? ऐसे चोटे मोटे हास से तो होते रहते हैं अगर किसी ने एक दो पानी पूरी में थूप दिया तो तो उसे निकाल कर फैक देती बागी तो बेच लेती मा मेरा मन नहीं करता ऐसे पानी पूरी बेचने का जिसमें किसी ने थूप दिया हो ये तो ग्राहक के साथ धोका होगा अगर मैंने ग्राहत को दोकी से इसे खिलाबी दिया तो भगवान मुझे माफ नहीं करेंगे वो मुझे नर्क में भेज देंगे बड़ी यही स्वर्ग में जाने वाली तुने कौन से अच्छे काम किये हैं जो तू स्वर्ग में जाएगी चल हट मैं जाकर पानी पुरी बेच कर आती हूं नहीं मा मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूँगी ये लो मैं सारे पानी पुरी को ही तोड़ देती हूं तुन तुनी सारे पानी पुरी को तोड़ देती है ये लो मा मैंने सारे ये पानी पुरी को तोड़ दिया कम बखर तुझे पता है तूने क्या किया हम गरीबों की छोटी सी पूंजी होती है उसी में ही काम करना पड़ता है आज तूने उस पूंजी को बरबात कर दिया आज से तेरा चार दिनका खाना बंद ठीक है मा मैं भूब के रहलूंगी लेकिन जूटा पानी पूरी किसी को न अगर मेरे साथ कोई गलत करेगा तुम देपने कमजोर भी किसी से हार माल लूं चुन्टुनी दुबारा से पानी पूरी बेचने लगती है अरे यृ पानी पूरी वाली आज में तेरी सारी पानी पूरी को बब्रेती बार में खरीद लूंगी और अपने पूरे परिबार पानी पुरी की पार्टी दूंगी मैम सब आप कितनी अच्छी है अगर आपके जैसे ही सभी पक्षी हो जाएं तो गरीब चुडियाओं को कोई दुखी नहीं रहेगा सारी पानी पुरी एकी बार में बिख जाने से तुन तुनी चुडिया बहुत खुश होती है दोस्तो कल के लग्की विनर्स के नाम ये रहे आपकी स्क्रीन पर दोस्तो आज का सवाल ये है पानी पुरी में कौन थूख देता है जल्दी सोचो और अपना अंसर कॉमेंट कीजिए लग्की विनर्स की कॉमेंट को हमारी कल की वीडियो में दिखाया जाएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होते से लाइक और ऐसी कहानिया देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले